Hello everyone, welcome to being a best teacher YouTube channel. Lucknow university की तरफ से M.Ed सेकेंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर यानी कि इवन सेमेस्टर्स की डेट शीट जारी करी गई है, उसी को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में हम। तीन घंटे का पेपर आपका रहता है और शिफ्ट रहेगी मॉर्निंग की नौ से बारह बजे। अट्ठारह तारीख से एग्ज़ाम स्टार्ट हैं सेकेंड सेमेस्टर के, अट्ठारह अगस्त से। पहला एग्ज़ाम रहेगा philosophical foundation of education Indian. बाईस तारीख को एग्ज़ाम रहेगा psychological foundation of education understanding teaching learning process. चौबीस को एग्ज़ाम है research in education research design and tool construction. इसके बाद देखिए आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं, सेकेंड सेमेस्टर या अन्य किसी सेमेस्टर के नोट्स आपको चाहिए तो आपको हमारे द्वारा प्राप्त कराए जाते हैं बाय कोरियर। सिर्फ दो से तीन दिन के अंदर आपको जो है नोट्स आपके पोस्टल एड्रेस पे डिलीवर हो जाते हैं। सो प्लीज़ आप हमें नीचे दिए हुए WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट करें जिन भी सब्जेक्ट्स के लिए आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है। छब्बीस तारीख को एग्ज़ाम है एलिमेंट्री एजुकेशन करिकुलम कंस्ट्रक्शन या सेकेंडरी एजुकेशन करिकुलम कंस्ट्रक्शन या हायर एजुकेशन करिकुलम कंस्ट्रक्शन, जो भी पेपर आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया है एलिमेंट्री, सेकेंडरी या हायर लेवल में से। थर्टीएथ को एग्ज़ाम है elementary education policy perspective and problem, या अगर आपने सेकेंडरी हायर जो भी चूज़ किया है लेवल उसका एग्ज़ाम आपका रहेगा। अब आते हैं M.Ed सेमेस्टर फोर की डेट शीट पे। उन्नीस अगस्त से एग्ज़ाम स्टार्ट है। पहला exam sociological foundation of education, education in emerging India. तेईस तारीख को एग्ज़ाम रहेगा ग्रुप ए बी सी में से जो भी आपने सेलेक्ट किया है एलिमेंट्री, सेकेंडरी या हायर एजुकेशन, टीचर एजुकेशन का एग्ज़ाम आपका। पच्चीस तारीख को पेपर है ग्लोबल पर्सपेक्टिव इन एजुकेशन और आईसीटी इनेबल्ड एजुकेशन का, जो भी सिलेक्शन आपने किया है। उनतीस को वैल्यू एंड पीस एजुकेशन और ह्यूमन राइट एजुकेशन का एग्ज़ाम आपका रहेगा। तो देखिए ओवरऑल सेकेंड और फ़ोर्थ सेमेस्टर दोनों की ही डेट शीट अच्छे से सेट है एंड आपको प्रॉपर देखिए प्रिपरेटरी लीव्स भी मिली हैं। सो, आप सभी अपने Exams की तैयारी अभी शुरू कर दीजिए। जिन स्टूडेंट्स ने नहीं की है या जिन्होंने कर ली है तैयारी, तो एक अच्छी सी रिवीजन आपके पास टाइम है, आप समय रहते रिवीजन कर सकते हैं। और भी कोई अपडेट आएगा आपकी यूनिवर्सिटी की तरफ से रिलेटेड टू M.Ed तो आपको वो डेफिनेटली सर्वप्रथम चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। साथ में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी आपको सबसे पहले जानकारी दी जाती है, तो सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे दोस्तों हमारे साथ ज़रूर जुड़िएगा। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलेंगे बहुत जल्द एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सभी अपनों का ध्यान रखिए। धन्यवाद, जय हिंद।